तो बहुत जैसे कि आप लोग को पता ही है कि इंडिल बैक्टम 3 में आज चुका है न्यू अपडेट है न्यू अपडेट में कॉफी सॉरी न्यू चीज़े आड हुई है गेम में जिन में से जादतर चीजों के बारे में आप लोग को अभी तक पता चली चुका होगा लेगन इस घर के उपर स्पॉन होते थे यह हमारा पुराना घर हो चुका है अब भी के अपडेट में लेकिन अपडेट ते पहले आप लोग जब भी गेम स्टाट करते थे मिल्कुल इस वाली लोकेशन पर लेकिन अप भी अपडेट के बाद हमारे घर को ही चेंज कर दिया गया है अब भी आप लोग spawn होते हो इस वाले घर की इस वाली जगा पे यह वाला गर शायद पिछले घर से थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आप लोग ने यहाँ पे एक बात notice नहीं की होगी यहाँ पे एक पंखा है अप लोग इस पंखे को on भी कर सकते हो यह बात बहुत ही कम बंदों को पता है कि यहाँ पे आप लोग ने लिखना है fan on तो यह वारा पंखा चालू हो जाएगा और जैसे आप लोग RGS टूल के अंदर लिखोगे fan off तो यहाँ पे यह वारा पंखा बंदो हो जाएगा तो ये वार अपडेट बहुती कम बंदों को बता था मेरे को मेरे सस्क्राइबर ने बताया था और मैंने आप लोग को बता दिया और आप लोग कमेंट पर गए बताना कि आप लोग को ये वार अपडेट पहले से पता था या फिर नहीं और चलो अभी लगे हाथ आप लोग को बागी अपडेट भी बताई देता हूँ तो सबस्क्राइब आप लोग अभी घर का कलर चेंज कर सकते हो इसको आप लोग येलो, रेड, ग्रीन को इसा भी कलर कर सकते हो उसके लिए आप लोग ले जाना है RGS टूल के अंदर ये कैसे चलती है, ये कार साइज में काफी जादा बड़ी है और भाली फरकम लगी है, चलो इसको चलागे देखते हैं इसका स्पीड टेस्ट करती है, कित्ती स्पीड आइस के अंदर यहाँ पर मौड काटते काटते बाई, गेर मत जाना गई पे तू और अंदर का डेशबोर भी आप लोग देख सकते हैं, काफी जादा उसम लग रही है और स्पीड भी इसकी ठीक था गई है, बाकि यहाँ गेम में स्पीड ओमेटर तो है नहीं जिसकी वज़े से हम लोग एक्क्यूरेट स्पीड का पता लगा सके हैं गेम में जो न्यू एक और चीज़ आई है, बिल्कुल न्यू कंसेप्ट वो है जेट पैग जिसका चीट कोट है 320, इसको डैल करते हैं आप लोग के सामने आ जाएगा जेट पैग जिसको लेके आप लोग उड़ सकते हो और इसका आप लोग कलर भी चेज़ कर सकते हो, तो रेड कलर इसको लेके हम लोग उड़ भी सकते हैं यह बिल्कुल नहीं चीज़ आई है गेम में, कार्स अब गएरा तो पहले से ही गेम में थी, लेकिन यह वाली चीज़ बिल्कुल नहीं आई है जब भी आप लोग इसको चलाओगे ना तो आप लोग को लगेगा कि हेलिकॉप्टर से तो यह काफी ज़ादा फास्ट है, हेलिकॉप्टर बहुत ही स्लो चलता तो लेकिन यह काफी ज़ादा फास्ट है और भाई बेरा फेबरेट बन चुका है, यह वाल अब्डेट इस अपडेट में बहुत बहुत ज़ादा क्रेजी चीज़े अड़ हुई है और सबसे जादा crazy चीज तो आप लोग के सामने यह यह वाला jetpack जो की बहुती जादा बड़ी अलग रहा है इसको अभी आम लोग RGB घर के उपर लैंड करवाते हैं RGB घर के उपर RGB jetpack को लैंड करवाएंगे भाई सब कुछ ही RGB हो गया है तो अभी अपने jetpack को करवाते हैं इस घर के उपर land और हाँ यह वाली चीज आप लोग ने शायदी notice की होगी बहुती कम बंदों को यह पता होगा चलो मैं आप लोग को दिखाता हूँ RGB color करोगे तो आप लोग का घर transparent हो जाएगा विश्वास ना हो तो गेम में जाके ट्राइ करके देख लेना है और लाइप प्रूब आई आप लोग के सामने यह घर बिल्कुल हो चुका है transparent क्यूंकि हम लोगों ने किया इसको RGB color और सच-सच बताना यह comment section में कि आप लोग को यह वाल अपडेट पता था कि आप लोग आगर RGB करोगे घर को तो वह transparent हो जाएगा तो मैंने बता दिया ओके तो गेम में दो-दो jetpack है एक का cheat code है 320 एक का cheat code है 330 बागी काम दोनों का सेम ही है यह मत सोच लेना कि यह चोटा है तो यह कोई चोटा काम करेगा ने बागी यह चोटा पैके बड़ा दमाका है बागी यह अपडेट तो बहुती जादा बड़ा दमा बागी